हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए वर्गोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं queen of wands and financial and material changes. तो देखिए फाइनेंशियल एंड मटेरियल चेंजेस का कार्ड किसी लेवल पे किसी तरीके के इश्यूज और मसले रहने की बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं। लेकिन देखिए इस कार्ड में बहुत ही clearly financial and material changes लिखा हुआ है। तो देखिए पैसे, मनी, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ये इश्यूज़, ये मसले ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जो भी हो, कहीं सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि बियॉन्ड द पॉइंट आप किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, आप परेशान नहीं हो रहे हैं, आप बहुत अपफ्रंट होके हर चीज़ को बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली डील कर रहे हैं। कुछ भी एक्शंस, कुछ भी इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है तो आप वो एक्शंस, वो इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। बोल्ड डिसीजंस या फिर कैलकुलेटेड रिस्क लेने की ज़रूरत है तो वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। आप बियॉन्ड द पॉइंट किसी के भी ऊपर, किसी हेल्प, किसी सपोर्ट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे हैं। आप खुद पे ही ट्रस्ट करते हुए, या मैं कह सकती हूँ कि अपनी ही एबिलिटीज़ पे ट्रस्ट करते हुए हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और देखिए वर्गोस, जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट कोई भी चीज़ हमें परेशान नहीं कर पाती है, क्योंकि देखिए इन मसलों को हम अपने ऊपर हावी नहीं होने देते हैं। अगेन देखिए हम परेशान तभी होते हैं जब हम कमज़ोर हो जाते हैं, जब ये मसले हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं। और वैसे भी देखिए वर्गोस, जब दो लोगों की लड़ाई होती है तो जो पावरफुल होता है वही जीतता भी है। और इसी तरीके से जब हम बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं तो ये मसले बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और ये हमें परेशान नहीं कर पाते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands and discontent and boredom. तो देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो ये इंतज़ार, ये वेट सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ पे आपने बहुत मेहनत करी, बहुत एफर्ट किया और उसी के ही आउटकम का आप इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी न्यूज़, किसी फ़ोन कॉल, किसी मैसेज, किसी ईमेल का आप वेट कर रहे हैं। और देखिए जो दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट इंतज़ार रह सकता है। और कहीं देखिए ये टाइम पीरियड या फिर मैं कह सकती हूँ कि ये इंतज़ार आपके लिए इतना आसान नहीं हो रहा है, क्योंकि देखिए डीपर लेवल के लिए डिसकंटेंट एंड बोर्डम का कार्ड कहता है कि आप इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं, आप किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, आप किसी भी चीज़ में बियॉन्ड the point अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि आप लोगों से, चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, डिस्कनेक्ट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे वर्गोज़ मैं आपको यही कहूँगी कि टाइम बहुत बहुत फ्लेक्सिबल होता है। जब हम किसी का इंतज़ार करते हैं और सब चीज़ों से, लोगों से डिस्कनेक्ट करके उसी इंतज़ार पे फोकस करते हैं तो यकीन मानिए टाइम बहुत लंबा हो जाता है। और जब हम इंतज़ार के पीरियड में जो भी हमारे आसपास चीज़ें हैं उनको एंजॉय करते हैं, अपने आप को you know activities में इन्वॉल्व करते हैं, तो ये टाइम बहुत ही छोटा हो जाता है। तो देखिए हमारे पास ही चॉइस होती है कि इस टाइम को हम लंबा करें या छोटा करें। और देखिए अगर ऐसा आप भी कर रहे हैं तो इस चीज़ को चेक करके आप ज़रूर करेक्ट करें। और देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं फ्यूचर की भी बात करता है, कहीं लॉन्ग टर्म प्लानिंग की भी बात करता है। और हो सकता है कि कुछ वर्गोज़ ऐसा भी कर रहे हैं जिसकी वजह से भी कहीं you know एक बोर्डम वो महसूस कर रहे हैं। तो जो भी हो वर्गोज़, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस लो एनर्जीज़ में से आप अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि देखिए हम सब लोगों की लाइफ में ऐसे फेजेस आते हैं जहाँ पे हम बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे होते हैं, जहाँ पे हम लो फील कर रहे होते हैं। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि इन एनर्जी से हम तुरंत ही अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि जब ज़्यादा टाइम तक हम इन एनर्जीज़ में रहते हैं तो कहीं हम अपने लिए ही एक परेशानी लेकर आते हैं। तो फिर से देखिए एक फ़न, मज़ा, मस्ती का एलिमेंट इस वीक आप अपने पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली ज़रूर ऐड करें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लिसन का कार्ड है।
और देखिए, अगर एक लाइन में इस कार्ड के हिसाब से मैं आपको गाइडेंस दूं तो ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपने सुनना ज़्यादा है और बोलना कम है, क्योंकि देखिए हम सब लोगों के ही साथ होता है, हम सामने वाले की नहीं सुनते हैं, जो भी वो कहना चाह रहे होते हैं या फिर हमें लगता है कि वो कह सकते हैं, बिना सुने ही हम अपना रिएक्शन दे देते हैं, बिना सुने ही हम रिएक्ट करते हैं। अगेन मैं कहूँगी तो इस चीज़ का ख्याल रखें। इस वीक थोड़ा सा अगेन पैसिव एनर्जीज़ में रहें और फिर से मैं कहूँगी कि आप सुने ज़्यादा और बोले कम। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था वो गोज़ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।